हालो दोस्तो आज फिर से आपका स्वागत है दोस्तो परसंटेज के ये पार्ट फोर लेका आया हूँ मैं इतना जरूर बता दूँ अगर आप थमबेल देख करके अगर फोटो देख करके वीडियो देखने आये हो तो समझो सही जगह पर आये हो और दुसरी पार अगर इस व अब भी से लेकर अंग तक देखो ऐसा रूल पर होंगा कि आप भी कहोगे कि वाके ही परसंटेज का पार्ट फोर जो है न हमारे लिए सब से बहतरी दूल है तो चलिए दोस्तों टाइम को जाया नहीं करते हुए आपको क्वेस्टन की और लेकर चलते हैं लेकिन एक बात य करिकेशन आपको मिलता रहे चलिए दोस्तों आगे हम देखते हैं को चलिए देखते हैं इस को सो और वाके ही दरवर्दस को से दोस्तों परसेंटेज का क्या कहता है कि आम के मूल में 20 पर 30 कमी हो जाने के कारण एक गहां को 200 रुप्या में पहले से 5 किलो ग्राम अभी खरी स पर 30 किलो घटा हुआ मूल क्या है तो दोस्तों अभी आम का सबस्तों है अगर आम ने खाया तो क्या खाया है कि नहीं तो आम खाओ लेकिन देखते होंगे दौम घटता है बढ़ता है समझें दौम घटता है बढ़ता है उसके मुसान से क्वश्चन आगा दोस्तों इस परक 800 रुपिया है अगर घट गात तो हम 5 कजी अधी के खड़िद heißt मतलब गटेग कात उतना रुपिया में ज्यादा खड़िड के आगर बरेगा थे संजहाते हैं चलोह हैं अभीचा उतना रुपिया में ही आम है ठीक है और आपको हम 500 टका दिये कि जाओ बाबु आम खरीद लो, खरीद के आगया, कॉल दीर में क्या हुआ, कि आम कादम हो गया 40 टका, तो क्या आप उतने आम खरीद के आओगे 500 में, नहीं, ज्यादा खरीद के लाओगे, कुछ ना कुछ केजी ज्यादा खर दोगे, आम मन लो कि अगला दिन धया, और आम कादम हो गया, 60 टका, बहर गया, तो उतने केजी खर दोगे 500 में, नहीं, कौम खर दोगे, मतलब अकर दौम घटेगा, तो ज्यादा केजी खर देंगे, दौम बढ़ेगा, तो कौम केजी खर देंगे, तो एक ना को ये वो पस्टन आपको पुछत है, एक पुछता है, घटा हुआ मुल, घटा हुआ मतलब बरतमान मुल, बरतमान मुल पुछेगा परतिकेजी, या आपको प्रारमभिक पुछेगा, प्रारमभिक मुल परतिकेजी, तो ये वो मुल ये पुछता है दोस्तों, या तो बरतमान मुल पुछता है, या तो प्र परकार का इसका मैथर है उतना मैथर में आपको नहीं ले जाना चाहते हैं आपको बताते हैं पुछ गुष जाये और उसका अपलाय करके आप डिरेक्ट वे में बीना कोलम का निकाल सकते हुई में करके दिखाऊँगा दूसरा एक्जाम्पल में पहले प्वस्टोन देखते हैं अभी देखिए दोस्तों बीस परसेंट दौम कमा है और बीस परसेंट दौम कमा है आम का मुल तो हम कितना रुपिया में पांच केजी अधिक खरीद लिए हैं अच्छा यह ची बताओ इस बीस परसेंट नहीं घटत हां आपस में बराबर है घर में पापा पुछे का रहे यह पांच केजी एक्स्ट्राक का है आया तो नहीं कहेंगे कि पापा जी जो है बीस परसेंट घट गया इसलिए पांच केजी ज्यादा ले आएं चूरी करके थोरो लाए हैं जो आप इस तरह से पुछते हैं समझा द परसेंट कम हुआ तो पांच केजी जिए परसेंटर चाल पांच केजी हो गया इसे परसेंट का है फॉर्ट है तो छ जैदा नहीं होगा पुछ भी खरीत गए किसी लिए अभी में खेंदे हुआं कि खरीदते होंगे तो अपनी आपका 100% होगा इससे ज्यादा नहीं होगा कुछ भी खरीदो 100% अभी जितना भी खरीद के लाए 100% तो भाईया 20% बराबर पांच के जी तो 100% बराबर कितना हो गया तो देख लिए 25-100 या तो पांच गुना एक सो बटे 20 कर दो 25-100 यानि 25 के ज 25 के जी और क्या है कि अभी हम 25 के सब्काइब करीदे हैं कितना खड़ीदने हैं 25 के जी इसीलिए हमको घाटा हुआ मूल परटी के जी निकालना जी निकलना है तो भैया केतना रुपियां में 2500 क्यों değer होगा है जो अभी खड़ीदा हैев सब्सक्राइब करते हैं और दोनों तरीक आगर मौन लोग के आरंभिक मंगत काता पहले वला को कैसे निकालते हूं देखो कैसे निकालते हैं करते हैं अब देखो करना है क्या है अब देखो करना है क्या हमको सिधा समझना है और 20 पर रहा हटा तो पांच के जी जादा करीदा अब आपको अगर घटा हुआ मुल निकालना है तो सिधा का करना है धायशों में भी कितना खड़िए हो पांच के जी से भागा दे तो दोस रुपिया हो जाए अगर आपको कहता प्रारंभिक प्रारंभिक परती के जी कितना होगा प्रारंभिक मतलब पहले वला मुलने बढ़ा वला घटा वला पहले वला तो वह क्या करते हैं वहीं धायशों लिखते हैं ख़िक हाई और यह को काम करते घा अभी पांच के जी जी खड़िधे हो 5 के जी जाधा नहीं कितनका है हचरी लिखेर ओज़िए हो 5 के जी जादा भागा देगा हो फाइले से तो पांच के जी घटा दुखा मतल tuh 5 के Đिख जी को आप पहले सब और तो mai जी जादा हो अगर निकालते अगर बर्दमन कर रहा है तो यह निकालते समझ माया समझ माया तो चली एक और देखते हैं बिर्धी वला और फिर आपको ले चलेंगे इसे भी बन्य अटाक का क्वेशन हम पहले ने बोले हां कि अगर यह वीडियो पूरा नहीं देखा तो कुछ नहीं देखा और यह चीज़ और दोस्तों ठीक है वीडियो देखो तो पूरा देखो इने भागा भागा के अरे साथ साथ चलो ना पॉंच मिनट लगिया जाएगा तो जमीन भी रहा है जमीन भी रहा है थोड़ा सा कॉनसर फुट जाएगा तो बताइए तो जहां में का किजेगा जहां एक नमर आने वाला वहाँ 0.25 निंगेटिव देकर जाएगा रेल्वेम 0.33 निंगेटिव देकर जाएगा तो बढ़ने लगेगा इसलिए अभी थोड़ा सो समय बरबाद कर दीजिए ठीक है जब चले जाना अपने भर तब तो आप जैसे यूज करना वैसे तो में को करेंगे और नीचे वाला क्वेशन आपके रिए छोर के जाएंगे अरे आप भी तो बनाओ नीचे में कमेंट करो बना करके ताकि हमको भी पता चले हो आप लोग महिनती हो इन गुम्सुम राखोगे तो कैसे पता चलेगा हाधरी लगा ठीक है कमेंट जरूर करो वीडियो क सब के पास पहुंच जाए और सब इसको देख करके फिरी हो जाए चलिए दोस्ते इसका समधान करते हैं अब की बार बस बुसरा तरीका है करता है कि आलू के मूल में 20% की बीर्दी पहले कमी होँआ था तॉब की बार बीर्दी हुआ जैसे ही 20% की बीर्दी हो जड़ने पर देखो सोब देखो उतने लाए हैं लिकीन क्या हुआ ज्यादा हो गया दाम् इस का मतलब अभी 50 आपने कितना खरिदा अभी आपने कितना खरिदा पचास के कह जी खरिदा तेखा अगर बढ़त मुझे तो 100 परसेंट निकाल कर एक पैसां में भाग दे तो वही अंतर होगा है लेकिन पूछ रहाए कुछ सामूल दोस्तों आरम भी कि आरम भी कि दरपड़ती केजी पूछ रहा है तो अब यह दो कुल पैसा कितना है 330at अब बतागे एक बात अभी तो दोस्ट के जी कम खराइकों элемुख कडिते हैं इसका मतलब है किो तो पहले ज्यादा खरिदे थे अभी जब ज्यादा खर देंगे तो घटाएंगे अग्वाम खरिदे हैं तो जोड़ेंगे कौन सा मूल निकालने के लिए प्रारंभि मूल निकालने के लिए अगर बर्तमन निकालना है तो 100% निकाल करके कुल पैसा में भागा देजिए चाहिए वो बढ़ा हुआ मूल हो या घटा हुआ मूल हो चलिए एक बार और इसको शॉटकर माते हैं कुछ नहीं करना है दोस्तों सीधा अंसर दे देना है है ना ऐसे चुटकी बजा करके अंसर द परशेंट वराबर दोस्तों कितना हो गया था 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 अगर हमको करा प्रावरांबिक मून निकालने के लिए 307 में तो भी दोस्तों कि कॉम खड़ीते तो पहले दोस्तों कि जाता खड़ीते तो जूर देंगे साथ से भागा देंगे छो रुपिया अगर आता अबर्टमान निकालने के लिए 307 में से दोस के जी यही नहीं करते सिधा पचासे से भागा देंगे 7.2 रुपीच समझ माया तो दोस्तों समझ माया आया थी परसंद देखे लिए परण्यों से चीनी के मूर में 15 परसंद कम समय होने पर गार्ण 340 रुप्याम में पहले से पंच के जी खरिता और अटाइ कुम आधादा खर देगा तो चीनी का पड़ती के आर्मिक मूल निकालना हां ठीक हां इसको बना कर लें नीचे कोमेंट में करना हांना है टो पिर तो बेना हादरी का परोगे तो समझिय है रह सब्सक्राइब दोस्तों अगला टैप देखते हैं इसको भी वैसने ही जबर दस्तारिकाश शॉल्व करेंगे ठीक है तो देखिए पसंत हता है कि कितिनी पर्तिसता हैं देख्यों है ना रुपेस का आय जो है पर legitimately समय कि है अंपले संख्या अधिकिती थीह दोस्तों च्भी तुझम को मांटक के कंडिकाश झाड़ियों एक अलोग तरीके से बनना अलोग तरीके क्या है तो पहले यह को sesha कितना है हिसयदार किड़ना है मतल Allah asking मैं बर क्या है कुल संखिया है पहले उसको indicate कर दो और जो खाने वाला पहले पेठा होगे पहले पत्ता लगाऊगे नहीं?" फिर खाना होना परसेंगे खिलाएंगे बढ़ियां स्वागत करके भेज़ेंगे लेकिन चाहे तो पिलाना ठीक है समझ रहे हैं ना चलिए तो पहले तीन संख्याएं जिसी लिख दीजिए ए है पी है सी है ठीक है और दुसरा बात याद रखना दोस्तों मानतें उसको है जिस पहले से रिलेशन में कुछ और लग रहा है और उसको कुछ और कहके बुलाओगे समझ रहे हो ना तो दीय फठा चलेगा अब मान लोग पहले से मौसी लग रहा है और उसको पूछते हाई सुनते हैं जी है भगलोवला पुछेगा उह पुछेगा अपपा दनेगा तो उह देगा इसलिए दू को बात याद रखना जिसके अब मान लोस्ते को रिलासन नहीं है फिलाल कुछ को दोना मान लोन दे मान में मान लोना है अना लेकन बोलकर नहीं मान ना अब मान लोगे फिलाल कुछ को दी मान लिया घुसेवे करेगा ठीक है घुसेवे करेगा तो बोलेंगे हमको पता नहीं था ठीक हा है हमको हमको पता नहीं था तो कुछ हो नहीं होगा हुआ किया कि आपको बाइब अनुगा दॉक्त हो पाता है जो पाता हो अधिक ही हो आपको नहीं मानें विगाए भी का चर्चा है नहीं है तो भी का जो भी होगा 100 मौन यो ठीका है समझ गया अब देखो अब बिजी से कम गया किसका किया हूँ चलो तो एक आई बी की आई से बीस परसंट कम है भया एक आई बीस परसंट अधिक है एक सो का गीस परसंट कितना होगा गीस से होगा एक सो बीस हो गया अब काता है कि सी की आई बी की आई से दोस परसंट कम है तो तो कि एक द्सेट्स कर दो कितना हो गया, थाूप हो गया, था Mm. खेड कर दक्राम बूचाजा जा जाओ, उलंशे को लिश्वान कर दो लो साअ इतो, अगला देखो तिसरा अब काता है पहली तता दूसरी संख्यां किसी तिसरी संख्यां से दौसे परसंट तता 20% कम है यदि पहली संख्यां 307 तो दूसरी संख्यां क्या है और तो हमने अभी क्या बताया तो पहले लिखो जो हिसेदार है उसको लिखो तो हिसेदार कौन अब क्या करोगे बासरा में कोई कीवरश्यां कि नहीं है तुसरा कितना है 10 परसन कम है तो 90 हो गया अब कहता है कि पॉली संखें 370 का भल्य 306 हो गया इसलिए दुसरी संखें 80 का भल्यू निकाल लो तीन सो शाथ गुना 80 बटे नब्य उन्चों के 36 अर्शों के 32320 हो गया यही आप का अनिसर हो गया समझ में आया दोस्तों अगर समझ में आया है तो उसको बना कि जरूर कोमेंट करना और अपना हाज़ी लगाना और अभी तब चेनल को सब्सक्राइब किया है किसी सब पुछने के जरूत नहीं ससक्राइब कर दीजें पईसा नहीं लगेगा अपका समझे और उगंटी को दवा देना है ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे हैं और इस वीडियो को अगला पाठ पचमा पाठ आने तक एतना सेर कर दिजिए कि ताकि सब को पता चले किने वीडियो हम भी देखते हैं और किसी ने बनाया और हमको भी देखना चाहिए ठिक हा चलिए आज के लिए जय हिंद